यहाँ पे हमें दिया गया है कि एक parallelogram के दो कंजेक्टिव एंगल्स का जो रेशो है वो रहता है वन रेशो थ्री। तो हमें यहाँ पे इस parallelogram के सभी एंगल्स का मेजर फाइंड आउट करना है। तो देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जिस रेशो में एंगल दिए गए ना उस रेशो में उनको लेट कर लेता हूँ। Let two consecutive angles of parallelogram be x and three x, ठीक है ना, आप कह सकते हो one x and three x. तो कंजेक्टिव एंगल्स का यहाँ पे मतलब है लगातार जो एंगल होंगे। अब लगातार कौन से होंगे, जो एक ही लाइन सेगमेंट में बने होंगे, जैसे ए बी पे ए और बी, बी सी पे बी और सी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या क्या माना है, इनको एक्स और थ्री एक्स माना है। तो एक को मैं एक्स मान लेता हूँ और दूसरे को थ्री एक्स। यहाँ पे जो मैंने माने हैं उनको मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ, ठीक है। अब हमें पता है कि जो ये एंगल है ए और बी, ये है कोइंटीरियर एंगल्स, और कोइंटीरियर एंगल्स का हमें पता है कि सम होता है 180 डिग्री। तो मैं इनको राइट कर लेता हूँ यहाँ पे एक्स प्लस में three x it equal to 180 degree. क्यों आया ये? ये आया कोइंटीरियर एंगल्स, ठीक है ना, कोइंटीरियर एंगल्स ऑफ parallelogram. अब देखिए यहाँ पे ये हो जाएगा x plus three x four x, तो four x it equal to क्या आ गया, ये आ गया 180 डिग्री। एक्स की वैल्यू निकाल लेता हूँ मैं यहाँ पे 180 अपॉन के 4, ठीक है। तो ये आ गया चार चौका सोलह, चार पंजे बीस, तो एक्स इट इक्वल टू आ गया कितना, ये आ गया 45 डिग्री। अब ये तो एक्स की वैल्यू निकल आई, मतलब एक एंगल जो है उसका वो निकल आया। दूसरा क्या है यहाँ पे, दूसरा है थ्री एक्स, तो थ्री एक्स कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा three multiply forty five degree. X की जगह मैं 45 डिग्री राइट करूंगा तो ये आ जाएगा तीन पंजे पंद्रह, तीन चौका बारह और एक तेरह, तो दूसरा जो एंगल है वो आ जाएगा 135 डिग्री, ठीक है। अब यहाँ पे एक्स भी आ गया मेरे पास और जो थ्री एक्स है वो भी आ गया, तो ये जो एंगल्स हैं ये क्या होंगे, ये होंगे 45 डिग्री और 135 डिग्री, मतलब ये यहाँ पे 45 डिग्री आ गया और यहाँ पे 135 डिग्री आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो ए और सी है वो क्या है, इक्वल है, तो मैं यहाँ पे राइट कर दूंगा angle A it equal to angle C it equal to कितना, 45 डिग्री। रीजन क्या है इसका, इसका रीजन है यहाँ पे opposite angles are equal, opposite angles of parallelogram are equal. उसी तरह से angle B it equal to angle D, ठीक है, ये आ जाएगा मेरे पास। तो एंगल बी और डी क्या है यहाँ पे, ये 135 डिग्री का है, इसका रीजन भी आ जाएगा opposite angles of parallelogram are equal.